नमस्ते friends, welcome back to my channel. झाड़ू हर घर की रिक्वायरमेंट होती है। हर घर में हम झाड़ू को यूज करते हैं, डेली पर डे यूज़ करते हैं। लेकिन जब वो छोटी हो जाती है या पुरानी हो जाती है तो उसको हम एक्सचेंज करते हैं। तो आज इसका कुछ ऐसा आइडिया लेके आज आई हूँ जो आप अपने घर में उसको उपयोग कर सकते हैं और अब इसके बाद जो है आप अपने झाड़ू को फेंकेंगे नहीं। तो इस तरह से जो है झाड़ू को लेना है और इसको कटिंग करनी है। तो अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें इस तरह के कंटेंट को देखने के लिए। तो इस तरह की जो भी आपके घर में झाड़ू हो आप ले सकते हैं और इस तरह से उसको कटिंग करनी है और इसको जो है निकाल लेना है। बहुत ईज़िली से ये निकल जाएगा और इसका उपयोग आप जानेंगे तो चौंक जाएँगे कि हाँ मैंने पहले ये video क्यों नहीं देखा और ये इसका जो उपयोग हम कर लेते। तो इस झाड़ू में जो इस तरह की स्टिक होती है, हमको इसी का यूज करना है। तो जितने भी स्टिक हैं इसमें इसको निकाल लेना है और ये बहुत ही मजबूत स्टिक होते हैं और ये बहुत ही हमें काम आएंगे। तो एक उपयोग मैं आज बताऊंगी और एक उपयोग इसका मैं नेक्स्ट video में शेयर ज़रूर करूंगी कि दूसरा उपयोग हम क्या कर सकते हैं। तो इस तरह से जो भी स्टिक है वो ले लेना है, आप देख सकते हैं। और इतने जो है एक झाड़ू में इतने स्टिक होते हैं और आसानी से हमें ये मिल जाएगा। कभी-कभी ज़रूरत पड़ती है तो हम ख़रीदते भी हैं इस इस तरह के स्टिक को अपने घर में इसको उपयोग करने के लिए और अपनी डेली लाइफ को थोड़ा सा अच्छे से करने के लिए। तो हमारे घर में जितने भी जब हम गार्डनिंग करते हैं तो ये जो पौधे होते हैं ना वो लटक लटक जाते हैं। तो इस तरह से हम अपने पौधों में उसका सहारा दे करके और अपने गमलों को या अपने पौधों को सिक्योर कर सकते हैं कि जो पौधा है हमारा इधर-उधर ना जाए। तो आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ कर दिया है और ये मेरा जो गर्मी वाला जो मारीगोल्ड का पौधा है वो काफ़ी बिखर रहा था, लेकिन मैंने उस उसी की सहायता से जो है और एक पतले रस्सी से इसको मैंने सिक्योर कर दिया। तो अभी आप देखिएगा कि कितनी अच्छी तरह से ये जो मैनेज हो गया है और अच्छे तरह से ये ऑर्गेनाइज भी हो गया है। तो आपके घर में जितने भी इस तरह के जो गमले हैं या जो भी कोई भी चीज़ इधर उधर बिखर रहा है या ख़राब हो रहा है तो उसको सिक्योर करने के लिए आप इस तरह से कर सकते हैं, बहुत ही बेनिफिट ये होगा। तो आप देखिए कितनी अच्छी तरह से ये सिक्योर हो गए हैं, नहीं तो इसके पहले जो है चारों तरफ ये फैले थे। तो इस तरह के जो भी आपके घर में गमले हों, आप पौधे हों, फूल हों, आप उसमें लगा सकते हैं, बहुत अच्छी तरह से ये काम करेगा। अभी जैसे हमारी ये गुलदाउदी का है, जब ये सर्दियाँ आएंगी तो फिर इसका ज़रूरत पड़ेगा, तो इसको भी मैंने बीच में लगा दिया है और ये जो इसको भी रस्सी की सहायता से मैंने बांध दिया है। और जब गुलदाउदी के जो लच्छे जो हैं वो जब पेड़ जब बड़े होंगे तो इसी में मैं उसको सिक्योर करती जाऊंगी और जो गुलदाउदी का पौधा है वो बड़ा होता जाएगा। तो इस तरह के जो है बहुत अच्छी तरह से आप अपने गमलों को सिक्योर कर सकते हैं, पौधों को सिक्योर कर सकते हैं, बहुत ही बेनिफिट होगा आपको। इस तरह से आप भी अपने जितने भी घर में झाड़ू ख़राब पड़े हैं इस तरह से यूज कर सकते हैं और अपने जो है गार्डन को सिक्योर कर सकते हैं। video पसंद आया होगा तो लाइक ज़रूर करिएगा, नहीं पसंद आया आया होगा तभी अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा और ताकि मैं आप लोगों के लिए अच्छे से अच्छे जो है कंटेंट लेके आऊँ और किस टॉपिक पे आप लोग की video चाहिए वो भी ज़रूर बताइएगा। तो चलिए फिर मैं आप लोगों से अपने अगले video में मिलती हूँ, तब तक के लिए bye bye and take care. जय हिंद, जय भारत।